सो गाइज़ मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज के टाइटल देख के आप पहचान ही गए होंगे कि हम शुरू करने वाले हैं नाबार्ड की तैयारी। यस yes, क्योंकि एएफओ जो इस साल का है उससे पहले नाबार्ड आने वाला है तो मैंने सोचा इस बार नाबार्ड पे थोड़ा सा हाथ आजमा लिया जाए। आपको ये भी बता दूँ कि जो पिछले साल जो नाबार्ड के एग्ज़ाम हुए थे उनके रिज़ल्ट आ चुके हैं। अगर आपने प्रीलिम्स दिया है मेंस दिया है या फिर इंटरव्यू दिया है और आपका फाइनल लिस्ट में नहीं पहुँच पाया है तो आपका स्कोर कार्ड जाके आप चेक कर सकते हैं जो कि नाबार्ड की साइट पे अवेलेबल है। तो मैंने भी अपना प्रीलिम्स का स्कोर चेक किया और अगर आप बोलेंगे तो मैं श्योर आपको नेक्स्ट वीडियो में अपना प्रीलिम्स का स्कोर दिखाऊँगी कि मेरा नाबार्ड का प्रीलिम्स का कितना कितना स्कोर आया है। तो हम बात करते हैं अपनी तैयारी की, जो कि हम फॉर श्योर करने वाले हैं। यहाँ पे मैंने शुरू किया है DAY ZERO से, यानी कि प्रेपरेशन डे से। थोड़ा रिसर्च वर्क कर लें, थोड़ा सा होमवर्क कर लें कि हम किस चीज़ के बारे में प्रिपेयर करने वाले हैं, किस चीज़ के बारे में हमें पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, क्या मटेरियल है, कहाँ से इकट्ठा करें, करेंगे ताकि हम बाद में जाके गलती ना करें। तो बस इसीलिए मैंने DAY ZERO रखा है। यहाँ पे मैं आपके साथ और भी चीज़ें शेयर करूँगी जो मुझे लगता है कि काफ़ी हेल्पफुल होंगी, जो मैंने खुद भी अपनी ज़िंदगी में अभी इंक्लूड करी हैं। तो यहाँ पे ना मैं उठ के जब भी मैं फ्री होती हूँ, जब मैं पढ़ने बैठती हूँ, सबसे पहले मैं ग्रैटिट्यूड जर्नल लिखती हूँ। ये देख रहे होंगे आप मेरे हाथ में जो छोटी सी डायरी है, उससे बहुत पॉजिटिव सा फील होता है। इसके बाद ये जो आप देख रहे हैं, ये हैबिट ट्रैकर है। हैबिट ट्रैकर यानी कि आप इसमें अपनी हैबिट्स को लिस्ट कर सकते हो। आगे तीस दिन की टिक मार्क की अटेंडेंस जैसा कि कुछ बना हुआ है फॉर्मेट, उस पर आप अपनी हैबिट्स को ट्रैक कर सकते हो कि आपने हैबिट को किया, आज नहीं किया, किया या नहीं किया। ये मुझे लगा काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, तो ये मैंने प्रिंट करवा लिया, आप भी प्रिंट करवा सकते हैं। यहाँ में मैंने कुछ और भी मटेरियल्स मंगवाए हैं जिनके बारे में मैं आपको अभी बताने वाली हूँ इस वीडियो में थोड़ी देर में। तो यहाँ पे मैं देख रही थी कि कहाँ कहाँ से मुझे कौन कौन से सिलेबस की चीज़ें मिल सकती हैं, तो वही थोड़ा सा ढूंढा, रिसर्च करी, जो चीज़ें मिल रही थी उनको टिक मार्क किया। तो यही काम मैंने किया कोई आधा पौना घंटा बैठ के, क्योंकि इकोनॉमिक्स और सोशल इश्यूज़ मेरे लिए बहुत नया टॉपिक है, तो एग्जैक्टली समझ पाना इतनी जल्दी कि कितना पढ़ना है और एग्जैक्टली क्या पढ़ना है वो थोड़ा सा मुश्किल लगा। बट यहाँ पे ना मैंने पिछले साल भी थोड़ी थोड़ी प्रीलिम्स की तैयारी की थी। एक्चुअली मैंने पिछले साल प्रीलिम्स की ही तैयारी की थी, बट फिर भी कुछ मेंस का अगर मटेरियल मिल जाता था तो मैं अपने टेलीग्राम ग्रुप में डाल देती थी। टेलीग्राम में जो सेव्ड मैसेज होते हैं उनमें सेव कर लेती थी। वहीं से ढूंढ रही थी कि अगर मेरे पास अगर कुछ ऐसा मटेरियल मिल जाए तो मुझे दोबारा से सर्च नहीं करना पड़ेगा। तो यही सब चीज़ें चली। थोड़ा सा दोपहर को भी मैंने यही किया। दोपहर में आजकल धूप बहुत ज़्यादा आ जाती है तो मैंने पर्दे सारे बंद कर दिए थे। अगर आप लोग भी नाबार्ड की तैयारी शुरू करना चाहते हैं तो मैं बता दूँ, रिसर्च किसी भी तैयारी के लिए रिसर्च एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पहलू होता है कि आपने कितनी रिसर्च की है उसके बारे में, ताकि आपको उसके बारे में पूरी तरह से नॉलेज हो और आप अच्छे से उसे क्रैक कर पाएँ। ये तो मैंने एक ही दिन बताया है, लेकिन हो सकता है बैक ऑफ़ द कैमरा मैंने छः सात दिन रिसर्च की हो बिकॉज़ किसी भी चीज़ के बारे में एकदम से माइंड नहीं बनता। ये DAY ज़ीरो उन लोगों के लिए जो तैयारी को किक स्टार्ट करना चाहते हैं, वो DAY ज़ीरो से स्टार्ट करें ताकि थोड़ा बहुत होमवर्क हम लास्ट में भी कर पाएँ। लेकिन उससे पहले अगर आप अभी जस्ट माइंड बना रहे हैं तो आपको फुल इन्फॉर्मेशन होना बहुत ज़रूरी है और जो कि आपको रिसर्च करने से ही पता चलेगी। कोई भी सिंगल वीडियो ऐसी नहीं है नेट पे जिससे आपको पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन एक ही बार में मिल जाए। तो यहाँ पे शाम को मैंने क्या किया, शाम को मुझे ऐसा लगा कि दिन में मेरी कुछ ज़्यादा पढ़ाई हो नहीं पाई और दिन में मैं ज़्यादातर रिसर्च वर्क में ही रही या ढूंढती रही मटेरियल वगैरह। तो शाम को यहाँ पे मैंने पढ़ना शुरू किया। सबसे पहले तो यहाँ पे कुछ मैंने ऐसे बनाया कि डेली मैं ये चीज़ें फॉलो करूँगी या रूल्स फॉलो करूँगी, उस तरह का कुछ मैं बना रही थी। अभी मुझे नहीं पता कि मैं इसे फॉलो करने वाली हूँ या नहीं, बट हाँ एक दो दिन फॉलो करके देखूँगी, अगर फिजिबल लगेगा तो मैं आगे भी इसे फॉलो करूँगी। उसके बाद मैंने नेट खोला और एक स्कीम के बारे में सबसे पहले ऑब्वियसली मनरेगा जो सबसे बड़ी स्कीम है उसके बारे में थोड़ा सा पता करने बैठ गई। अब जनरल इन्फॉर्मेशन हम सबको होती है, लेकिन अगर आपको ये चीज़ें क्रैक करनी है यूपीएससी, नाबार्ड, ये सब चीज़ें, नाबार्ड को यूपीएससी के साथ मैंने इसलिए बोला बिकॉज़ आप जो भी सक्सेस स्टोरीज देखेंगे या वो लोग देखेंगे जो सेलेक्ट हुए हैं, उनमें से fifty sixty percent UPSC aspirants होते हैं। तो हमें उनको टक्कर नहीं देनी है, बट जो सब्जेक्ट्स हम पढ़ रहे हैं एटलीस्ट हमें वो उतनी डेप्थ में पढ़ने पड़ेंगे जितनी डेप्थ में उन्होंने पढ़े हैं, नहीं तो कहीं ना कहीं वो हमसे ज़्यादा लीड ले जाएँगे। तो यहाँ पे शाम हुई, थोड़ा सा मैंने बाहर बैठी, पानी पिया ऑब्वियसली, और यहाँ पे मैं आपको बताना चाहती हूँ कि क्या क्या चीज़ें अभी करंट में मेरे पास है नाबार्ड को, नाबार्ड की तैयारी करने के लिए। ये सबसे पहले ये है सिलेबस का, क्या कहते हैं, प्रिंट आउट मैंने निकलवाया था। पिछले साल की जो नाबार्ड की नोटिफिकेशन है उसमें आप पेज नंबर चौदह पे जाओगे, चौदह से ही आपका सिलेबस शुरू हो जाएगा। पूरा बताया उसमें पेपर कैसे होते हैं, पेपर वन टू, नोटिफिकेशन से वैसे भी गो थ्रू होइएगा आप, बिकॉज़ आपको पूरा पता लगेगा पैटर्न क्या है एग्जामिनेशन का, कितनी पोस्ट आती हैं ईयरली, ये सब चीज़ें आपको पता लगेंगी। इसके अलावा ये क्लास ट्वेल्थ की इंट्रोडक्टरी मैक्रो इकोनॉमिक्स मैंने मंगवाई, क्योंकि यहाँ पे मैंने किसी वीडियो में देखी थी कि ये थोड़ी सी हेल्पफुल हो सकती है। इसके अलावा ये जो तीसरी बुक है ये क्लास इलेवेंथ की इकोनॉमिक, इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट की है। ये थोड़ा सा आपका बेस बना देगी अगर आपका बेस उतना क्लियर नहीं है। ऑब्वियसली मेरा भी नहीं है। मैं आपको बता दूं कि मैं E S I, specially static E S I life में पहली बार पढ़ने जा रही हूँ, तो जो मुझसे बन पाएगा <laughs> वो मैं करूँगी। इसके बाद ये जो लास्ट बुक है ये है रमेश सिंह की, Indian economy by Ramesh Singh. ये बहुत सारे लोग बताते हैं कि अगर आपको नाबार्ड की तैयारी करनी है तो आप रमेश सिंह को प्रेफर कर सकते हो, रमेश सिंह से पढ़ सकते हो। और एक्चुअली जो इकोनॉमी है यूपीएससी एस्पायरेंट्स भी रमेश सिंह से पढ़ते हैं, काफ़ी लोग रमेश सिंह से पढ़ते हैं। तो जो जो टॉपिक हमारे बन पड़ेंगे, जो सिलेबस में आए हैं, वो हम यहाँ से पढ़ लेंगे। इसके अलावा ज़्यादा तो पढ़ नहीं सकते, यूपीएससी वालों की रीस नहीं कर सकते, ठीक है।
इसके अलावा एक और चीज़ है, ये मेरी नोटबुक। एक्चुअली इसमें मैंने पिछले साल से ही ना स्कीम्स के छोटे छोटे नोट्स बनाए थे, इसमें सात आठ स्कीम्स के नोट्स बनाए थे। तो I am looking forward कि आगे भी जो भी स्कीम्स के नोट्स अगर मैं बनाऊंगी तो इसी नोटबुक में बनाऊंगी, ताकि मेरे नोट्स जो हैं वो एक जगह पे एकत्रित रहें, सैग्रीगेट ना हो जाएं।
तो DAY 0 में कुछ ज़्यादा नहीं किया, यही सब किया, थोड़ा सा मटेरियल इकट्ठा किया, थोड़े से सोर्सेज ढूंढे, थोड़ा सा मटेरियल आपको बताया और हल्का फुल्का शायद पढ़ा होगा मैंने, शायद शायद ही पढ़ा था। ये जो प्रिंट आउट आप देख रहे हैं ये स्कीम्स और उनके ईयर का प्रिंट आउट है। मुझे नेट पे कहीं से मिला था तो मैंने इसका प्रिंट आउट निकलवा लिया ताकि मेरे दिमाग में थोड़ी बहुत स्कीम्स रहें। मैं ऐसी लड़की हूँ ना जिसको करंट अफेयर बिल्कुल बुरे लगते हैं, लेकिन ठीक है यार, अगर एग्ज़ाम क्रैक करना है तो कुछ तो पढ़ना ही पड़ेगा। तो यहाँ पे साढ़े छः पौने सात तक ही पढ़ाई कर पाई थी। उसके बाद मैंने बुक्स क्लोज़ कर दी, खाना वाना बनाया अपना रहे। अगर आप भी किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप मुझसे रिलेट कर पाएंगे, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप मेरे व्लॉग्स को देख पाएँ। मैं मिलती हूँ आपको DAY 1 में नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.